चिंताजनक को इंग्लिश में क्या कहते हैं ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। चिंताजनक को आप इंग्लिश में Anxious, Worrisome या Worrying कह सकते हैं। Anxious, Worrisome या Worrying। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि आज की चिंताजनक स्थिति में हर कोई अपने भविष्य को लेकर चिंतित है, तो आप कह सकते हैं in today's worrying situation everyone is worried about their future. In today's worrying situation everyone is worried about their future. या अगर आप ये कहना चाहें कि घर पर अपनी चाबियां भूल जाना हमेशा चिंताजनक रहता है, तो आप कह सकते हैं forgetting your keys at home is always anxious. Forgetting your keys at home is always worrisome या Anxious.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।